नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल Review Bazaar में एक बार फिर से। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस साल रिलीज होने वाली टॉप फाइव मच अवेटेड फिल्मों के बारे में और जानने वाले हैं कि इन फिल्मों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कौन सी फिल्म सबसे बड़ी ओपनिंग लेगी और कौन सी फिल्म का कलेक्शन सबसे ज़्यादा रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको बॉलीवुड बॉक्स ऑफिस और साउथ फिल्मों की सभी न्यूज़ मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं बॉलीवुड के भाईजान और बॉक्स ऑफिस के सुल्तान सलमान खान की much awaited film Radhe your most wanted Bhai के बारे में, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है। इस फिल्म का डायरेक्शन करने वाले हैं प्रभु देवा और इस फिल्म के लीड में आपको बॉलीवुड के सुल्तान यानी कि सलमान खान, ब्यूटीफुल दिशा पाटनी, रणदीप हुड्डा और जैकी श्रॉफ नजर आने वाले हैं। प्रभु देवा के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों इस फिल्म का बजट लगभग एक सौ अस्सी करोड़ से भी ज्यादा का है, जैसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस साल ईद के मौके पर रिलीज किया जाना है। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म में सुपरस्टार सलमान खान एक बार फिर से राधे के कैरेक्टर में नजर आने वाले हैं, जो कि इससे पहले वो वांटेड में निभा चुके हैं। वहीं इस फिल्म में उनका एक्शन भी यूनिक होने वाला है। अगर बात करें हम लोग यहाँ पर राधे और मोस्ट वांटेड भाई की, तो बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म का इंतजार ऑडियंस काफी बेसब्री से कर रही है। यह फिल्म सुपरस्टार सलमान खान की डेढ़ साल बाद रिलीज होने वाली कोई बड़ी फिल्म है, जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर काफी ग्रैंड तरीके से रिलीज किया जाना है। हालांकि दोस्तों इस फिल्म के सामने जॉन अब्राहम की फिल्म सत्यमेव जयते टू भी रिलीज होने वाली है। यही वजह है कि राधे और मोस्ट वांटेड भाई इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग साढ़े तीन से चार हजार स्क्रीन पर रिलीज होगी। और अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के फर्स्ट डे ओपनिंग कलेक्शन की, तो दोस्तों राधे और मोस्ट वांटेड भाई इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन लगभग पच्चीस से तीस करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है। वहीं अगर इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से रिव्यूज अच्छे मिलते हैं तो यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर साढ़े तीन सौ करोड़ से चार सौ करोड़ रुपए के बीच की कमाई कर सकती है। बताते चले दोस्तों आपको कि राधे सलमान खान के करियर की अब तक की सबसे महंगी फिल्मों में से एक है, जो कि बॉक्स ऑफिस पर इस साल नए नए रिकॉर्ड बना देगी। वहीं अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस लिस्ट की दूसरी फिल्म यानी कि sooryavanshi के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यह फिल्म Akshay Kumar सर के करियर की अब तक की सबसे बड़ी और सबसे महंगी फिल्मों में से एक है, जिसका बजट लगभग एक सौ अस्सी से दो सौ करोड़ रुपए का है। इस फिल्म के लीड में आपको सुपरस्टार Akshay Kumar सर के अलावा ब्यूटीफुल कैटरीना कैफ, अजय देवगन सर, रणवीर सिंह और कई सारे एक्टर्स नजर आने वाले हैं। रोहित शेट्टी की डायरेक्शन में बनने वाली इस एक्शन थ्रिलर फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तीस अप्रैल को रिलीज किया जाना है, जिसे कि रोहित शेट्टी और रिलायंस एंटरटेनमेंट ने मिलकर प्रोड्यूस किया है। अगर बात करें हम लोग यहाँ पर sooryavanshi तो दोस्तों sooryavanshi में सुपरस्टार Akshay Kumar सर एक पुलिस वाले के कैरेक्टर में नजर आने वाले हैं और यह फिल्म रोहित शेट्टी कॉप यूनिवर्स की तीसरी सबसे बड़ी फिल्म है। यही वजह है दोस्तों कि इस फिल्म को लेकर ऑडियंस के मन में काफी ज्यादा एक्साइटमेंट है। और अगर बात करें हम लोग यहाँ पर sooryavanshi के फर्स्ट डे कलेक्शन की, तो दोस्तों जिस तरह से इस फिल्म के ट्रेलर आया है और जिस तरह से इस फिल्म के पोस्टर्स रिलीज किए गए हैं, उसके बाद से दोस्तों sooryavanshi अपने पहले ही दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 2021 की सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली है और अपने पहले ही दिन लगभग 45 से 50 करोड़ रुपए कमा लेगी। हालांकि दोस्तों कोविड 19 की सिचुएशन रहने के बाद इस फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन 35 से 40 करोड़ का रहेगा। वहीं अगर इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिल जाते हैं और ये फिल्म ऑडियंस को पसंद आ जाती है तो इस फिल्म का collection Indian net box office पर लगभग 300 से 350 करोड़ का रहेगा। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म लगभग 500 से 600 करोड़ रुपए की कमाई कर लेगी और एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म बन जाएगी। आपको क्या लगता है sooryavanshi का पहले दिन का कलेक्शन कितना होगा? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। वहीं अगर बात करें दोस्तों इस लिस्ट की हम लोग तीसरी मच अवेटेड फिल्म, तो यहाँ पर नाम आता है स्टाइलिश सुपरस्टार Allu Arjun के करियर की अब तक की सबसे बड़ी और पैन इंडिया फिल्म पुष्पा का। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि सुकुमार सर के डायरेक्शन में बनने वाली इस एक्शन थ्रिलर फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 13 अगस्त को रिलीज किया जाना है, जिसका इंतजार ऑडियंस काफी बेसब्री से कर रही है। यह फिल्म Allu Arjun सर के करियर की अब तक की सबसे बड़ी और एक पैन इंडिया फिल्म है, जिसे कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा में 13 अगस्त यानी कि इंडिपेंडेंस डे के मौके पर रिलीज किया जाना है। इस फिल्म के सामने भी दोस्तों जॉन अब्राहम की फिल्म अटैक को रिलीज किया जाएगा, जिसकी वजह से दोस्तों इस फिल्म को हिंदी बॉक्स ऑफिस पर थोड़ी कम स्क्रीन मिलेगी। लेकिन बात करें हम लोग यहाँ पर पुष्पा की, तो दोस्तों पुष्पा के लीड में आपको स्टाइलिश सुपरस्टार Allu Arjun के अलावा ब्यूटीफुल रश्मिका मंदना, प्रकाश राज, फहद फाजिल और जगपति बाबू जैसे शानदार एक्टर्स नजर आने वाले हैं। यह फिल्म दोस्तों लगभग 160 से 180 करोड़ के बजट से बनाई जा रही स्टाइलिश सुपरस्टार Allu Arjun के करियर की अब तक की सबसे बड़ी मूवी है, जिसे कि हिंदी बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले ही दिन लगभग 2500 स्क्रीन पर 10 से 15 करोड़ रुपए की ओपनिंग आसानी से मिल सकती है। वहीं दोस्तों अगर इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से रिव्यूज अच्छे मिलते हैं तो यह फिल्म हिंदी बॉक्स ऑफिस पर 150 से 200 करोड़ रुपए की कमाई कर सकती है। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शन की, तो दोस्तों ऑल इंडिया लेवल पर यह फिल्म हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा में लगभग साढ़े छह से सात हजार स्क्रीन पर रिलीज हो सकती है, जहां पर इस फिल्म का पहले ही दिन का कलेक्शन लगभग 100 करोड़ का रहेगा। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म लाइफ टाइम में 600 से 700 करोड़ रुपए की कमाई करके Allu Arjun सर के करियर की और साउथ फिल्म इंडस्ट्री में बाहुबली के बाद सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनेगी। आपको क्या लगता है दोस्तों Pushpa film Indian box office पर कितने करोड़ की ओपनिंग लेगी और हिंदी में इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से कैसा रेस्पॉन्स मिलेगा? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। वहीं अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर हम लोग इस लिस्ट की दूसरी सबसे मच अवेटेड फिल्म यानी कि RRR के बारे में, जिसका डायरेक्शन करने वाले हैं विजनरी डायरेक्टर एस एस राजामौली और इस फिल्म के लीड में आपको तेलुगु सिनेमा के young tiger junior NTR, mega power star Ramcharan और बॉलीवुड के मास महाराजा अजय देवगन सर भी नजर आने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों इस फिल्म में आपको ब्यूटीफुल आलिया भट्ट और ओलिविया मोरिस भी नजर आएगी। बताते चले दोस्तों आपको कि यह फिल्म भारत के दो स्वतंत्रता सेनानियों के ऊपर बनाई जा रही एक एक्शन पीरियड फिल्म है। इसका बजट लगभग 400 से 450 करोड़ रुपए का है और यह फिल्म इंडियन सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली 2021 की सबसे महंगी और भारतीय सिनेमा की दूसरी सबसे महंगी फिल्म है। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म के अभी तक दो टीजर रिलीज किए गए हैं और दोनों ही टीजर को देखने के बाद ये तो यकीन हो चुका है कि यह फिल्म स्केल के मामले में स्टोरी के मामले में, विजुअल्स के मामले में बाहुबली 2 से भी ज़्यादा बड़ी फिल्म साबित होने वाली है। अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन और कलेक्शन की, तो दोस्तों एस एस राजामौली की इस फिल्म का इंतजार ऑडियंस काफी बेसब्री से कर रही है। यह फिल्म भी ऑल इंडिया में हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा में लगभग 9 से दस हजार स्क्रीन पर रिलीज होगी, जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले ही दिन 200 करोड़ की ओपनिंग लेने में कामयाब रहेगी। इस फिल्म को दोस्तों हिंदी में काफी बड़ी ओपनिंग मिल सकती है। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म के अभी तक दो मेन कैरेक्टर यानी कि जूनियर एनटीआर और रामचरण के फर्स्ट लुक पोस्टर और टीजर रिलीज कर दिए गए हैं। अब सुपरस्टार अजय देवगन सर के बर्थडे पर यानी कि 2 अप्रैल को इस फिल्म से एक और धमाकेदार मोशन पोस्टर रिलीज किया जाएगा, जिसमें सुपरस्टार अजय देवगन का अब तक का सबसे बेस्ट कैरेक्टर नजर आएगा। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को अपने पहले दिन हिंदी बॉक्स ऑफिस पर लगभग 30 से 35 करोड़ की ओपनिंग मिलेगी। वहीं इंडियन बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म 200 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेगी और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म को अगर ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिलते हैं तो सिर्फ अपने शुरुआती 5 ही दिनों में इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो 500 से 600 करोड़ का रहेगा। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म लाइफ टाइम में 1000 करोड़ से ज्यादा की कमाई करने वाली इंडियन सिनेमा की दूसरी सबसे बड़ी फिल्म बनेगी। वहीं अगर बात करें दोस्तों हम लोग यहाँ पर इस लिस्ट की सबसे मच अवेटेड फिल्म जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बाहुबली के रिकॉर्ड्स को तोड़ने के लिए ही बनाई गई है, वो है Kgf Chapter 2. जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दे चलें कि प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनने वाली action thriller film KGF Chapter 2, जिसके लीड में आपको rocking star Yash, superstar Sanjay Dutt, Srinidhi Shetty, Raveena Tandon और प्रकाश राज जैसे शानदार एक्टर्स नजर आने वाले हैं। यह फिल्म लगभग 100 से 150 करोड़ रुपए के बीच के बजट में बनाई गई एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है, जो कि केजीएफ चैप्टर 1 का सेकंड पार्ट है। और अगर बात करें हम लोग यहाँ पर Kgf Chapter 2 की, तो दोस्तों Kgf Chapter 2 भी विजुअल्स के मामले में, एक्शन के मामले में और स्टोरी के मामले में बाहुबली 2 से ज्यादा बड़ी फिल्म नजर आ रही है। अभी तक दोस्तों इस फिल्म का सिर्फ एक ही टीजर रिलीज किया गया है, जिसने कि इंडियन सिनेमा के साथ साथ वर्ल्ड सिनेमा के भी सभी रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया और दुनिया भर में सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाला टीजर बना। और अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि Kgf Chapter 2 को भी ऑल ओवर इंडिया में हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा में लगभग 7 से 8 हजार स्क्रीन पर रिलीज किया जाएगा, जहां पर यह फिल्म अपने पहले दिन लगभग 180 से 200 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेगी। वहीं हिंदी में इस फिल्म का जो पहले दिन का कलेक्शन रहेगा वो लगभग 45 से 50 करोड़ का रहेगा। ऑडियंस की तरफ से दोस्तों अगर इस फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिल जाते हैं तो ये फिल्म इंडियन सिनेमा की और 2021 में रिलीज होने वाली सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित होगी और लगभग 2000 करोड़ से ज्यादा की कमाई वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कर लेगी। आपको क्या लगता है दोस्तों Kgf Chapter 2 Indian box office पर कितने रिकॉर्ड्स तोड़ेगी और इन सभी फिल्मों में सबसे बड़ी ओपनिंग कौन सी फिल्म लेगी? Radhe, Sooryavanshi, Pushpa, RRR या फिर Kgf Chapter 2? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और बॉक्स ऑफिस, बॉलीवुड और साउथ फिल्मों के अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।